हेलो फ्रेंड्स, jharkhand GS में हिस्ट्री में हम लोगों ने लास्ट लेक्चर पढ़ा था बिरसा मुंडा का आंदोलन, लेक्चर नंबर 26 में। ये लेक्चर नंबर 27 है, लेक्चर नंबर 27, और इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं बिरसा मुंडा, अ, Tanga Bhagat Andolan। Tanga Bhagat Andolan। इसके पहले जो आपने आंदोलन पढ़ा है उलगुलान के बारे में, तो आपको ये जानकारी हो गई होगी कि शुरुआत में जब बिरसा मुंडा आंदोलन की शुरुआत होती है, बिरसा मुंडा आंदोलन, तो शुर-, शुरुआत में इसका स्वरूप कैसा होता है? शुरुआत में ये जो है अहिंसक होता है, किसी तरह की हिंसा इसमें नहीं की जाती है। कहने का मतलब ये है कि खासकर मुंडा जनजाति में कल्चर को बचाए रखना या फिर पहले से जो बुराइयां थी कल्चर में उसको हटाकर, ओके, एक नई सिरे से सभी चीज़ों को ठीक करना, और इसीलिए बिरसायत पंथ की शुरुआत की गई थी। तो हम कह सकते हैं कि मुंडा जनजाति के लोगों के विकास के लिए इस आंदोलन की शुरुआत की गई थी। ओके, बाद में राजनीतिक स्वरूप हो जाता है, मुंडा शासन की स्थापना, मुंडा राज की स्थापना करनी है, ऐसा इसका स्वरूप हो जाता है। इसी मार्ग पर जो है जतरा भगत के द्वारा Tanga Bhagat Andolan की शुरुआत की जाती है। ओके, तो जो Tanga Bhagat Andolan है ठीक इसी तरह से Tanga Bhagat Andolan स्टार्ट जब होता है तो इसका स्वरूप कैसा होता है? किसी भी आंदोलन का स्वरूप आपको पता होना चाहिए कि वो किस तरह का है, हिंसक है, अहिंसक है, अपने समाज के सुधार के लिए उसे स्टार्ट किया गया है। ओके, तो इसका स्वरूप कैसा होता है? सामाजिक होता है, सांस्कृतिक होता है, सामाजिक व सांस्कृतिक। ओके, जब इसकी शुरुआत हुई, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि जब इस आंदोलन को शुरू किया गया था तो इसका उद्देश्य मात्र यही था कि उरांव समाज में जो भी उरांव समाज के जो लोग हैं उन्होंने जिन बुराइयों को अपना रखा है उसे छोड़कर वापस से अपनी परंपरा में लौट आएं, अपने कल्चर को फिर से वो रिस्टोर करें। तो ये जो आंदोलन था ये उरांव समाज के लोगों के द्वारा किया गया था। अब चूंकि उरांव समाज के लोगों के द्वारा किया गया है इसलिए इसे जो है कुड़ुख आंदोलन भी कहते हैं। ओके, इसलिए जो है इसे कुड़ुख आंदोलन भी कहते हैं। क्यों कहा जाता है ये आप समझ गए। देखिए उस समय क्या होता था कि जिन जनजातियों के द्वारा जिस विद्रोह को स्टार्ट किया जा रहा है तो उसका नाम भी वैसा ही हो जाता था। अब ये जो है उरांव समाज के लोगों के द्वारा स्टार्ट किया गया है।
तो इसलिए इसका नाम भी कुड़ुख आंदोलन, कुड़ुख विद्रोह हो गया है। ओके, क्यों? क्योंकि अपने समाज में सांस्कृतिक सुधार करना ये इसका उद्देश्य था। क्या उद्देश्य था? धार्मिक व सांस्कृतिक सुधार, सांस्कृतिक सुधार, ये जो है इसका उद्देश्य था, ये इसका उद्देश्य था। ओके, तो Tanga Bhagat आंदोलन को कभी कुड़ुख आंदोलन लिख दिया जाए तो कंफ्यूज नहीं करना है। ओके, ये चीज़ हो गया। अब ये जो आंदोलन है ये जतरा भगत के द्वारा किया गया था, तो थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर जानते हैं जतरा भगत के बारे में। ओके, तो जो जतरा भगत थे, जतरा भगत, इनका जन्म कहाँ होता है? गुमला में। इनका जन्म गुमला में होता है। गुमला जिला में एक गांव है, नवाटोली गांव बोलते हैं। ये बिशुनपुर प्रखंड में आता है। बिशुनपुर प्रखंड में चिंगरी नावाटोली, चिंगरी नावाटोली, इस गांव में इनका जन्म होता है। ओके, कब होता है? 2 अक्टूबर 1888। अक्टूबर जो है ये फिक्स है, बाकी एग्जैक्ट डेट में थोड़ी सी संशय आप कह सकते हैं, एग्जैक्ट डेट नहीं मिलता, लेकिन अक्टूबर 1888 ये आप याद रखिएगा। ओके, वैसे बहुत सारी किताबों में 2 अक्टूबर लिखा रहता है, अक्टूबर 1888। इनके जो फादर थे उनका नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सब एग्जाम में आ सकता है। फादर का नाम, मदर का नाम और इनकी पत्नी का नाम। तो इनके जो पिता थे, बहुत जगह आप देखेंगे कि नाम रहता है कोदल, कोदल उरांव, और कहीं-कहीं लिखा रहता है कोहरा। तो दोनों आप याद रखिएगा, कोदल या कोहरा, ठीक है। उरांव को ही बाद में भगत बोला गया, जो लोग इस आंदोलन से जुड़ गए उनको जो है भगत बोला गया। जैसे जतरा उरांव थे तो जतरा भगत कह, कहा गया, तो कोदल उरांव या कोहरा भगत। ओके, इनकी जो माता थी उनका नाम लिबरी भगत था, लिबरी भगत, और इनकी पत्नी का नाम था तो, अ, बुधनी भगत, बुधनी भगत। ओके, गुमला जिले से ये बिलोंग करते थे। तो यहाँ पर एक चीज़ और होगा, अच्छा याद है आपको बिरसा मुंडा के बारे में जब पढ़ाया गया था तो चाईबासा के जर्मन लूथरन स्कूल से जब वो निकले थे तो उसके बाद वो आनंद पांडे के साथ, आनंद पांडे के वो शिष्य बनकर रहे थे 3 सालों तक। वहाँ उनको जो है महाभारत रामायण की ज्ञान प्राप्त होती है। ठीक उसी तरह से जतरा भगत भी जो है ठीक उसी तरह से जतरा भगत भी इस तरह का ज्ञान लेते हैं। मती ज्ञान हो गया, ओझा ज्ञान हो गया, या फिर धार्मिक चीज़ों से संबंधित जो भी चीज़ें हैं उनको ये समझते हैं, सीखते हैं। तो इनके जो गुरु होते हैं उनका नाम क्या है? धार्मिक गुरु है ना, धार्मिक गुरु। इनका नाम है तूरिया भगत, तूरिया भगत। ओके, अब क्या है कि जब देखिए, एक तो है कि अपने समाज के ये बुराइयों को देख रहे हैं कि किस तरह से उरांव समाज के लोग जो हैं वो क्रिश्चियनिटी को अपना रहे हैं या फिर अपने ही परंपराओं को फॉलो नहीं कर रहे हैं, रीति रिवाज को फॉलो नहीं कर रहे हैं, वो सब रीज़न है। दूसरा क्या है कि अंग्रेज़ों का जो शासन, ये जो शोषण हो रहा है अंग्रेज़ों का जनजातियों पर, लोगों पर, तो उन सभी को मिलाकर ये जो है आंदोलन स्टार्ट करते हैं, उन सभी के विरुद्ध ये आंदोलन स्टार्ट करते हैं। और शुरुआत में उद्देश्य यही होता है कि पहले जो हमारे लोग हैं उनको ठीक किया जाए, जो भी बुराइयां हैं उनको हटाया जाए। तो जब ये आंदोलन की शुरुआत करते हैं, ओके, जब ये आंदोलन की शुरुआत करते हैं Tanga Bhagat Andolan, तो बहुत सारे नियम को जो है आ, ये रखते हैं कि उन नियमों का आपको पालन करना जो भी इस आंदोलन से जुड़ेंगे। इस आंदोलन की जो शुरुआत होती है ये 21 अप्रैल 1914, 21 अप्रैल 1914 को जो है किसके द्वारा शुरू किया जाता है? जतरा भगत के द्वारा। जतरा भगत के द्वारा जो है इसकी शुरुआत होती है। ओके, तो शुरुआत में उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यही है कि उरांव समाज के जो लोग हैं उनकी परंपरा को फिर से रिस्टोर करना, वैसे लोग जो परंपरा को फॉलो नहीं करते हैं उनको समझाना। तो इस आंदोलन के साथ कुछ नियमों को रखा गया था। वो नियम क्या था? ठीक उसी तरह से जैसे बिरसा मुंडा ने स्टार्ट किया था बिरसा मुंडा आंदोलन, तो बहुत सारे नियमों को रखा गया था, जैसे तुलसी का पौधा रखना है, जो है पशु बलि नहीं करना है, हड़िया का सेवन नहीं करना, ये सब कुछ कुछ थे। तो उसी तरह से जो नियमों का यहाँ पालन करना था Tanga Bhagat Andolan के दौरान, वो सब क्या था? वो सब था कि पशु बलि नहीं होगा, पशु बलि या फिर मांस मदिरा का सेवन नहीं होगा, मदिरा का सेवन, ये सब जो है नहीं होगा। ओके, फिर क्या है? एकेश्वरवाद पर जाना। एकेश्वरवाद कहने का मतलब ये है कि हमारे जो देवता हैं सिंहबोंगा, ठीक है, उरांव में तो धर्मेश हो जाएंगे, तो अपने ही देवता को जो है पूजना है। तो हम ये कह सकते हैं एकेश्वरवाद पर इन्होंने जो है जोर दिया, अलग अलग देवताओं की जगह एक देवता की पूजा करना है। ओके, ये चीज़ हो गया।
यहाँ पर पशु बलि पर तो रोक लगाया गया था। इसके साथ साथ ये भी आपको ध्यान देना है कि जिनसे खेती होती थी, जैसे बैल से खेती होती थी, दूध जो है गाय, दूध के लिए गाय, तो इन दोनों को पवित्र माना गया। इस आंदोलन में इन दोनों को जो है गाय और बलि को, सॉरी बलि मैंने लिख दिया है, बैल, बैल को पवित्र मानना है। ओके, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा चीज जो शायद आप मिस कर दें, आदिवासी का जो नृत्य हुआ करता था, है ना, खासकर अखड़ा में जो होता था, उसका इन्होंने जो है समर्थन नहीं किया, पाबंदी उन्होंने लगाया। तो नृत्य पर जो है इन्होंने पाबंदी लगाया था, नृत्य पर पाबंदी लगाया। देखिए जेएसएससी में क्वेश्चन पूछेगा तो स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछेगा, उतना जो है घुमाएगा नहीं। लेकिन जब jpsc की बात करें तो ऐसे में यह स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन बन जाता है कि कौन सा इसमें सही है कौन सा गलत है, तो ये सब काम आएगा आपको। तो नृत्य पर किसने पाबंदी लगाया था? जतरा भगत ने पाबंदी लगाया था। एक्चुअली ये नियम था, Tanga Bhagat Andolan के जो अनुयायी थे उनके लिए जो है ये नियम था, ठीक है, ये चीज़ हो गया। फिर कृषि जो है आपको पता है कि स्थानांतरित कृषि बहुत लोग करते थे उस समय, ओके, जिसको झूम खेती कहते हैं, तो झूम खेती को इन्होंने समर्थन दिया था, झूम खेती का समर्थन। ओके, ये हो गया। देखिए ये जितना आप देख रहे हैं सबको देखने के बाद आपको लग रहा होगा कि ये परंपराओं से संबंधित है, सांस्कृतिक चीजें हैं, ओके, कल्चर को ठीक करना है। लेकिन इसमें से एक जो नियम था वो देखने से लगेगा कि ये राजनीतिक स्वरूप ले रहा है। ओके, ये क्या था? ये था कि जो भी महाजन है, जमींदार हैं, ओके, या फिर दिकू कह सकते हैं, हालांकि दिकू का इस्तेमाल ज़्यादातर बिरसा मुंडा ने किया था, तो कह आप ये कह सकते हैं कि गैर आदिवासी, तो जो गैर आदिवासी हैं उनके पास किसी तरह का मजदूरी वाला काम नहीं करना है। ओके, गैर आदिवासी के पास मजदूरी नहीं करना है, मजदूरी नहीं करना है। तो ये सब जो है नियम थे जो कि जतरा भगत ने Tanga Bhagat Andolan के द्वार दौरान जो है लगाया था। ओके, तो शुरुआत में स्वरूप कैसा था? स्टार्टिंग में आंदोलन का स्वरूप था सामाजिक और सांस्कृतिक। ये बार बार मैं कह रहा हूँ क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन अच्छे आंदोलन के लिए क्वेश्चन आता है इस तरह से, सामाजिक व धार्मिक, धार्मिक भी कह सकते हैं। ओके, और इसमें एक वर्ड और ऐड करना सही रहेगा, सांस्कृतिक, सांस्कृतिक ऐसा था। ये कब तक रहेगा? इस तरह से जो आप स्वरूप देख रहे हैं ये कब तक रहेगा? जब तक जतरा भगत हैं तब तक। जतरा भगत की मृत्यु के बाद इसका स्वरूप चेंज हो जाता है। ओके, इसका जो स्वरूप है वो चेंज हो जाता है। तो जब इस आंदोलन की शुरुआत हुई थी तो जतरा भगत मेन लीडर थे, लेकिन और भी लोग थे जो अलग-अलग क्षेत्रों में इस आंदोलन को लीड कर रहे थे, इसका प्रसार कर रहे थे। ओके, तो ठीक-ठाक जो है आंदोलन चल रहा था। इसी बीच क्या होता है, 1916 में जतरा भगत की जब गिरफ्तारी होती है तो गिरफ्तार करने के बाद हालांकि उनको छोड़ दिया जाता है कुछ ही समय में, लेकिन बाद में उनकी मृत्यु हो जाती है। तो 1916 में जो है, 1916 में जतरा भगत की मृत्यु हो जाती है। अब 1916 से ही जतरा भगत का नाता टूट गया इस आंदोलन से। अब इसका जो विस्तार होगा, Tanga Bhagat Andolan रुकेगा नहीं, विस्तार होता चला जाएगा, लेकिन स्वरूप जो है थोड़ा-थोड़ा ये चेंज होगा। चेंज किस तरह से हो रहा है आप इसको समझिए। 1917 में गांधी जी झारखंड आते हैं। अब सोचें कि गांधी जी के बारे में बता रहा हूँ तो उस चीज़ को मैं कनेक्ट कर रहा हूँ कि कैसे इसका स्वरूप जो है वो राजनीतिक हो जाता है। 1917 में गांधी जी जो है रांची आते हैं। ओके, रांची आते हैं। ये फर्स्ट टाइम है जब गांधी जी रांची आए हैं। और किस चीज़ के लिए आए हैं? तो जो चंपारण विद्रोह था उसी के संदर्भ में यहाँ पर आए थे। ओके, उसके बाद ये आते हैं फिर 1920 में। 1920 में जो है, देखिए 1917 में ये चार बार आते हैं, ये जो है चार बार आते हैं 1917 में चंपारण विद्रोह के लिए। ओके, इसके बाद 1920 में आते हैं। तो 1920 में जब ये रांची आते हैं, झारखंड आते हैं, रांची आते हैं, तो इस समय उद्देश्य क्या है? इस समय उद्देश्य है असहयोग आंदोलन।
असहयोग आंदोलन। ओके, तो इस दौरान जब गांधी जी रांची आते हैं तो रांची में जिस जगह वो ठहरते हैं वो है भीमराज वंशीधर मोदी धर्मशाला। कहाँ ठहरते हैं? ये ठहरते हैं भीमराज वंशीधर मोदी धर्मशाला, यहाँ पर ये ठहरते हैं। और यहीं पर गांधी जी के सामने ही बहुत सारे लोग मिलकर क्या करते हैं, विदेशी कपड़ों का बहिष्कार करते हैं। एक तरह से विदेशी कपड़ों की होलिका जलाई जाती है, होली जलाई जाती है। ओके, और सभी लोग जो है इस चीज़ का आह्वान करते हैं कि खादी पहना जाएगा, चरखा चलाया जाएगा। ओके, यही टाइम है, इसी जगह पर ताना भगत की मुलाकात होती है गांधी जी से। ये फर्स्ट टाइम है। ओके, ये फर्स्ट टाइम है, फर्स्ट टाइम है जब ताना भगत की मुलाकात होती है। ताना भगत मिलते हैं गांधी जी से। ओके, तो ये देखिए मुलाकात हो रही है, लेकिन आप यहाँ पर समझिए इस चीज़ को कि इसके पहले ही गांधी जी 1917 में 4 बार आ चुके हैं, तो इनका इफेक्ट पड़ रहा था, इनके आदर्शों का, है ना, इनका जो भी प्रण था, उन सब चीज़ों का ताना भगत के अनुयायी पर फर्क पड़ रहा था। और कहीं ना कहीं वो लोग अपने अंदर उस चीज़ को जो है मॉडिफाई कर रहे थे अपने सांस्कृतिक और सामाजिक को राजनीतिक स्वरूप देने के लिए। फाइनली ये सभी गांधी जी से मिलते हैं और यहाँ जब इनकी मुलाकात होती है, ये अपने बारे में बताते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, किस तरह से गांधी जी को फॉलो करना चाहते हैं। तब गांधी जी जो है बहुत ही खुश हुए थे इन सबसे मिलकर। और ये टाइम था जब गांधी जी ने कहा था कि जो ताना भगत हैं, ये जितने भी हमारे शिष्य हैं उसमें से सबसे जो है सर्वोत्कृष्ट शिष्य ताना भगत हैं। तो यही समय था, यहीं पर गांधी जी ने कहा कि जो ताना भगत हैं वो सभी शिष्यों में, सभी शिष्यों में जो है बेस्ट कह सकते हैं, सर्वोत्कृष्ट हैं। ओके, तो ये टाइम आप याद रखिएगा कब कहा जा रहा है, किस दौरान कहा जा रहा है। अब क्या है कि पूरी तरह से ये डायरेक्टली गांधी जी से कनेक्ट हो गए हैं। ओके, और जहाँ जहाँ कांग्रेस का सेशन हो रहा है, अब ये सारे सेशन में पहुँच रहे हैं, चाहे वो गया अधिवेशन हो, ठीक है, नागपुर का अधिवेशन हो, रामगढ़ अधिवेशन में तो खैर ये पार्टिसिपेट करेंगे ही अच्छी तरह से। कहने का मतलब कि यहाँ से ये जो स्वरूप है इस आंदोलन का वो कैसा हो जाता है, ये आंदोलन जो है राजनीतिक हो जाता है। अब आंदोलन का स्वरूप कैसा हो गया है? ये राजनीतिक हो गया है ना, राजनीतिक। तो ये रीजन क्या है? रीजन ये कि अब ये राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ चुके हैं। ओके, अब जो है राष्ट्रीय आंदोलन से ये जुड़ चुके हैं, राष्ट्रीय आंदोलन से जो है ये जुड़ चुके हैं, ठीक है। और अब जो उद्देश्य है वो कैसा हो जाता है? स्वशासन की स्थापना करना, स्वशासन की स्थापना करना। देखिए शुरुआत में कैसा उद्देश्य था और अब कैसा उद्देश्य है, अब जो है क्या स्वरूप हो गया है, तो ये चेंजेस आपको ध्यान में रखना कि कब क्या हो रहा है, ठीक है। अब इस आंदोलन को जो अलग-अलग लोग लीड कर रहे हैं उनमें जो प्रमुख हैं उनके नाम पता होना चाहिए। सबसे पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट जो नाम है वो है शिबू भगत। ओके, शिबू भगत। क्यों ये नाम इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि शिबू भगत जो है, देखिए ये गुमला से, गुमला में जो है, गुमला में नहीं, गुमला में तो भीखू भगत और एक जो महिला अनुयायी थी उनका नाम है देवमनिया भगत, वो लीड कर रही थी। ये रांची से लीड कर रहे थे। ये जो है रांची, और खासकर रांची का जो मांडर वाला क्षेत्र है वहाँ पर इस आंदोलन को ये लीड कर रहे थे। तो आपको याद होगा यहाँ पर आप देखिए कि जो जतरा भगत के द्वारा नियम लगाए गए थे उसमें से एक नियम ये था कि पशु बलि को अवॉइड करना है, मांस मदिरा का सेवन नहीं करना है, ये एक नियम था। अब शिबू भगत क्या करते हैं, ये जो है अच्छा खासा ये लोगों को लीड कर रहे हैं, अच्छा खासा भीड़ इनके पास है, तो इनके अंदर जो अनुयायी हैं ये क्या करते हैं, ये परमिशन देते हैं कि तुम जो है मांस का सेवन कर सकते हो। ओके, तो पहले तो एरिया याद रखना है कि ये रांची से लीड कर रहे हैं, मांडर क्षेत्र से ये सभी को लीड कर रहे हैं। और दूसरा आपको ये याद रखना है, दूसरा आपको ये याद रखना है कि ये जो है ताना भगत अनुयायी को मांस खाने का इजाज़त देते हैं। ताना भगत, ताना भगत कहने का मतलब क्या हो गया? ताना भगत आंदोलन के जो अनुयायी हैं, तो ताना भगत को मांस खाने की इजाज़त, मांस खाने की इजाज़त। तो जो इनके अंदर थे या रांची के आसपास के जो अनुयायी थे वो तो इस चीज़ को मानते हैं, अच्छे से फॉलो करते हैं, लेकिन जो बाकी लोग हैं अलग-अलग क्षेत्रों के वो इस चीज़ से नाराज़ हो जाते हैं। और इसी को ध्यान में रखते हुए क्या होता है कि ताना भगत का पूरा अनुयायी, पूरा जो ग्रुप है वो दो भाग में बंट जाता है। ओके, तो जो दो भाग में बंटता है ताना भगत दो उपवर्ग में बंट जाता है। ओके, तो पहला जो है वो बोलते हैं हम लोग जल जुलाहा भगत, जो सीबू भगत को फॉलो कर रहे थे। ओके, एक है जुलाहा भगत, ये कौन है? ये सभी फॉलोवर हैं सीबू भगत के, सीबू भगत के ये फॉलोवर हैं। मतलब ये जो है मांसाहारी हैं। ये कैसा है? ये मांसाहारी हैं। ओके, ये मांसाहारी हैं। और अब देखिए यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लेंगे कि ऐसे जो अनुयायी थे उनका क्षेत्र कौन सा था या फिर इस चीज़ का प्रभाव सबसे ज़्यादा कहाँ हुआ था, तो जहाँ से शिबू भगत बिलोंग करते थे, जहाँ से वो लीड कर रहे, तो मांडर क्षेत्र। ओके, मांडर क्षेत्र, मांडर क्षेत्र, लेकिन कम थी संख्या जो है, बहुत ही कम थी, संख्या कम थी। ये कह लीजिए कि ताना भगत में ये माइनॉरिटी है। ओके, ये चीज़ हो गया। दूसरा जो ग्रुप है वो ओरिजिनल है, मतलब पहले वाला ही सभी नियमों को ये फॉलो कर रहा है और इसको बोला जाने लगा अरुआ भगत। अरुआ भगत ये जो है ये शाकाहारी है। अरुआ भगत नाम कैसे पड़ गया? ये अरुआ चावल का ज़्यादा सेवन करते थे, या फिर ऐसे समझ सकते हैं कि सात्विक भोजन ये करते थे, शाकाहारी सात्विक भोजन। तो ये जो आपने देखा ये शिबू भगत के संदर्भ में कुछ चीज़ें हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट जो पर्सन इसमें है वो है सिद्धू भगत। सिद्धू भगत। तो इनमें कौन सा चीज़ इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना चाहिए, वो ये है कि ताना भगत को जो है, Tanga Bhagat आंदोलन को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने में इनका जो भूमिका है वो महत्वपूर्ण है। राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ा गया इनके द्वारा। अब सोचेंगे कौन सा राष्ट्रीय आंदोलन? असहयोग आंदोलन। ओके, असहयोग आंदोलन को ताना भगत आंदोलन से जोड़ा गया, असहयोग आंदोलन 1921 में। ओके, 1921 में जो है सिद्धू भगत क्या करते हैं, इन्हीं के नेतृत्व में ताना भगत के जो अनुयायी हैं, ताना भगत आंदोलन जो है इसको असहयोग आंदोलन के सपोर्ट में ऐड किया जाता है। फिर ये असहयोग आंदोलन के जो जो नियम थे, जैसा किया जा रहा था असहयोग आंदोलन के दौरान, ये लोग भी करना शुरू करते हैं। और यही समय था कि ये लोग जो है टैक्स देना धीरे धीरे बंद कर देते हैं। ओके, और ये जो है अलग-अलग अंग्रेज़ों के दुकान हो गए, उनकी फैक्ट्रियां हो गई, वहाँ पर धरना देना शुरू कर देते हैं। पहले ये सब नहीं कर रहे थे, पहले उरांव समाज से संबंधित चीज़ों को ही ध्यान में रखा जाता था, लेकिन अब ये राष्ट्रीय आंदोलन से चूंकि जुड़ गए हैं, तो राष्ट्रीय आंदोलन में जो राष्ट्रीय क्रांतिकारियों के द्वारा किया जा रहा था वो ताना भगत के लोग भी कर रहे थे। मतलब ताना भगत अब आम नहीं है, ये राष्ट्रीय क्रांतिकारी बन चुके हैं। ठीक है, ताना भगत की बार बार बात हो रही है तो ताना भगत के बारे में थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं कि ताना भगत आखिर दिखते कैसे थे, उनका पहनावा कैसे होता था, वो करते क्या थे। ओके, तो यहाँ पर समझिए इस चीज़ को कि Tanga Bhagat Andolan, Tanga Bhagat आंदोलन के अनुयायी को अनुयायी को ताना भगत कहा जाता है। ताना भगत, ताना भगत कहा जाता है। ओके, इमेज देखने से ज़्यादा समझ में आएगा, उसको मैं कराता हूँ। देखिए ये ताना भगत है। ओके, यहाँ पर आप दो चीज़ पे गौर कर रहे होंगे, एक तो इनका जो पहनावा है, ओके, दूसरा यहाँ पर आप देखिए ये अभी भी तिरंगा झंडा को तिरंगा झंडा को जो है साथ में लेकर चलते हैं। लेकिन यहाँ गौर कीजिएगा कि जो तिरंगा झंडा है वो पुराना वाला जिसमें चरखा हुआ करता था, जो कांग्रेस यूज़ करती थी। ओके, तो ताना भगत जो है ये सफ़ेद कपड़ा पहनते हैं, अभी भी पहनते हैं, सफ़ेद टोपी। ये कपड़ा खादी का होता है, प्योर खादी का होता है, सफ़ेद टोपी रखते हैं अपने सर पर। ओके, और जब ये ग्रुप में चलते हैं तो यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, ये अपने साथ गांधी जी की तस्वीर रखते हैं, गांधी जी की तस्वीर रखते हैं और गौ माता की भी तस्वीर साथ में लेकर चलते हैं। आपको याद है जब जतरा भगत के द्वारा आंदोलन शुरू किया गया था तो जो नियम रखे गए थे उसमें से एक ये भी था कि गाय और बैल जो है वो पवित्र हैं। ठीक है, ये चीज़ हो गया। इस झंडे में चरखा होता है, ओके, साथ में ये घंटी भी लेकर चलते हैं, शंख और घंटी दोनों, शंख और घंटी दोनों। ये जो आप देख रहे हैं ये मदन भेरी है, ओके, एक तरह से जो सुशिर वाद्य यंत्र का टाइप होता है वही है। फिर भी आपको ध्यान रखना है कि मदन भेरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो घंटी है, घंटी शंख ये साथ में लेकर चलते हैं। और अभी भी ये जो है ग्रुप में एक गाना गुनगुनाते हैं जो उसी समय से चला आ रहा है। जब आंदोलन की शुरुआत हुई थी 1914 में, शुरुआत में तो सांस्कृतिक था, लेकिन उस समय से ही ये गाना गुनगुना जो है ये गुनगुनाते हैं, टाना बाबा टाना, टान टून टाना, इस तरह से है। ओके, ये भजन गाते हुए चलते हैं समूह में। तो इन, ये इनके बारे में थोड़ा सा हो गया। ओके, अब क्या है कि इस आंदोलन का जो प्रसार होता है उसमें दो लोगों का आपने नाम देख लिया, एक शिबू भगत और दूसरा सिद्धू भगत। ओके, शिबू भगत, सिद्धू भगत। ओके, इनका जो एरिया था शिबू भगत का वो क्या था? ये रांची था, रांची का खासकर मांडर। ओके, और इसमें आपको क्या याद रखना है, एक ये हो गया, दूसरा याद रखना है आपको मांसाहारी। इसमें क्या याद रखना है, 1921 में असहयोग आंदोलन। ओके, ये चीज हो गया। अब यहाँ पर गुमला क्षेत्र से दो लीडर थे, है ना, एक भीखू भगत, भीखू भगत और एक मह, जो है महिला ताना भगत, जिनको देवमनिया के नाम से जाना जाता है, देवमनिया भगत, ये फीमेल हैं। ओके, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो गुमला में एक गांव है बबूरी गांव, सिसई प्रखंड में आता है, तो वहाँ से ये बिलोंग करती थी और गुमला में ही ये जो है जतरा भगत, खासकर महिला जो अनुयायी हैं उनको ये लीड कर रही थी। ओके, महिला अनुयायी को सिसई में महिला ताना भगत को ये जो है लीड कर रही थी। भीखू भगत भी गुमला में ही जो है लीड कर रहे थे, इस आंदोलन का इन्होंने प्रसार किया था। ओके, तो इनका भी गुमला ही भीखू भगत का, ठीक है। और गुमला में एक और थे, गुमला में विष्णु भगत, विष्णु भगत, ओके, ये चीज़ हो गया। गुमला मेन, देखिए मेन जो इस इस आंदोलन का प्रसार हुआ था दक्षिण छोटानागपुर में हुआ था, उसमें रांची गुमला इंपॉर्टेंट है। तो देवमनिया भगत, भीखू भगत, विष्णु भगत, एक और नाम है गुमला का, ये है बलराम भगत, बलराम भगत। ये सभी गुमला में ही इस आंदोलन को लीड कर रहे थे, लेकिन अलग-अलग क्षेत्रों में। जैसे कि यहाँ आपने देखा कि देवमनिया है तो ये सिसई में लीड कर रही हैं, बलराम भगत है तो ये घाघरा में, ओके। फिर जो भीखू भगत हैं ये मेन बिशुनपुर में लीड कर रहे हैं। तो उतना डीप में नहीं जाना, बस ये डिस्ट्रिक्ट याद रखिए, गुमला के क्षेत्र में ये इस आंदोलन का प्रसार कर रहे थे, ओके। अब ये सभी जो है राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ चुके हैं, तो यहाँ पर एक दो पॉइंट राष्ट्रीय आंदोलन के संबंध में जो आपको याद रखना है वो क्या क्या है। पहला ये हो गया कि ये रामगढ़ के सेशन में जो है पार्टिसिपेट करते थे। जैसे कि 1922 में 1922 में जो गया का अधिवेशन था, ओके, 1923 में नागपुर में अधिवेशन हुआ था, नागपुर अधिवेशन, कांग्रेस की बात हो रही है, में इन सभी ने भाग लिया था, ओके, ये चीज़ हो गया। फिर जब सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा बारदोली आंदोलन चलाया गया था 1930 में, बारदोली आंदोलन, ओके, सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा, तो इन्होंने जो है कहा था कि टैक्स नहीं देना है, ओके, और इनसे प्रेरित होकर ताना भगत ने भी अंग्रेजों को टैक्स देना बंद कर दिया। जमीन जिनके पास होता था, खेती जो करते थे उनको टैक्स देना पड़ता था, इन लोगों ने टैक्स देना बंद कर दिया और बदले में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, इनकी जो ज़मीनें थी ताना भगत की जितनी ज़मीनें थी जो लोग टैक्स नहीं दे रहे थे उन ज़मीनों को नीलाम कर दिया गया। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि आज़ादी के बाद ताना भगत के ऐसे ज़मीनें, इस तरह की जितनी ज़मीनें थी जो छीन ली गई थी, नीलाम कर दी गई थी, उसको रिस्टोर किया गया था। ओके, इसके लिए एक एक्ट बनाया गया था। तो पहले आप ये समझ लीजिए कि बारदोली आंद-, बारदोली आंदोलन के दौरान टैक्स नहीं देना था, टैक्स नहीं देना था। ताना भगत जो है यही चीज़ करते हैं, ताना भगत टैक्स देना बंद करते हैं, टैक्स देना बंद करते हैं। बदले में क्या होता है, ताना भगत की ज़मीनें नीलाम हो जाती हैं। अब कोई एक दो आदमी का नहीं था, बहुत सारे लोग थे। इतने मास में ज़मीनों का नीलामी हुआ कि आज़ादी के बाद एक एक्ट लाया गया और उस एक्ट का नाम क्या है? उस एक्ट का नाम है Tana Bhagat Raiyat agricultural, agricultural land restoration act. Restoration act कब लाया गया था ये? आज़ादी के जस्ट बाद 1948 में। क्यों लाया गया था? तो ये जो है देखिए, असहयोग आंदोलन के दौरान जो है टैक्स देना बंद किया था, लेकिन इसके पहले से ही मजदूरी नहीं हो रही है, ठीक है। मजदूरी लोग करते थे, क्यों करते थे? पैसा लिया हुआ है, पैसा वापस नहीं कर पा रहे हैं, टैक्स के बदले कोई मजदूरी कर रहा है, तो वो सब बंद हो गया। तो वो भी एक रीज़न था कि, अ, ताना भगत के ज़मीनें नीलाम हो गई थी। तो ओवरऑल जो टाइम पीरियड रखा गया वो टाइम पीरियड रखा गया 1913 से लेकर 1942 तक। ओके, ये जो टाइम पीरियड था इसके बीच में वो सारी ज़मीन, ताना भगत का वो सारा ज़मीन जो नीलाम हो गया था उसको वापस किया गया। ओके, इस दौरान नीलाम की गई ज़मीनों को वापस दिलाया गया। तो यहाँ पर एक जो है इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाता है, इसको आप याद रखिए। ये बैकग्राउंड भी आप समझ गए, ठीक है, ये इसका बैकग्राउंड भी समझ गए। इसके बाद क्या है, इसके बाद ये है कि जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था तो 1948 में, नाइन, अ, 1942 में, सॉरी, 42 में, 42 में क्या होता है कि ये पूरी तरह से हिंसक हो जाते हैं और बहुत सारे क्षेत्रों में, मेन क्षेत्र आप देख पा रहे होंगे कि गुमला में बहुत सारे लोग लीड कर रहे हैं। तो गुमला के बिसुनपुर में, बिसुनपुर के थाना में आग लगा दिया गया था और जिसमें कुछ लोगों की मृत्यु भी हो गई थी। तो ये एक इंसिडेंट है जहां पर आप एग्जाम्पल दे सकते हैं कि Tanga Bhagat Andolan जो है हिंसक रूप ले लेता है। कभी भी आपसे पूछे, चाहे एग्जाम हो, इंटरव्यू हो, मेंस हो, तो आप ये एक जो है फैक्ट डाल सकते हैं। Tanga Bhagat लोग क्या करते हैं, बिसुनपुर के थाना में आग लगा देते हैं, जिनसे कुछ लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। ओके, ये चीज़ है। अब इसमें जो आपको याद रखना है, ये जो आंदोलन है जब शुरू हुआ था तो इसमें सिर्फ उरांव जनजाति के लोग थे, लेकिन धीरे-धीरे इसमें सभी ट्राइब्स ऐड हो गए। ओके, जनजाति शामिल थे, जनजातीय आंदोलन था, लेकिन बाद में ये राष्ट्रीय स्वरूप ले लेता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये जो आंदोलन है Tanga Bhagat Andolan, ये स्वतंत्रता आंदोलन का जो है शुद्ध आदिवासी रूप है। ओके, राष्ट्रीय आंदोलन का जो है ये शुद्ध आदिवासी रूप है। ऐसा आंदोलन जहां पर सिर्फ और सिर्फ आदिवासी लोग हैं, लेकिन राष्ट्रीय आंदोलन के लिए लड़ रहे हैं। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे इसको, इसको यहाँ पर स्वतंत्रता, स्वतंत्रता आंदोलन का विशुद्ध जनजातीय रूप, विशुद्ध जनजातीय रूप, ठीक है। और ये किनसे प्रभावित थे? ये गांधी जी से प्रभावित थे, गांधी जी से प्रभावित थे। ओके, ये हो गया। शुरुआत में उरांव थे, उरांव के समाज के लिए, कल्चर के लिए बहुत कुछ करने का उद्देश्य रखा गया था, लेकिन जब ये राष्ट्रीय आंदोलन पकड़ता है तो फिर, अ, पूरी तरह से जो है आदिवासी लोग ही रहते हैं, बहुत सारे आदिवासी लग-, रहते हैं अलग-अलग समाज के, लेकिन राष्ट्रीय आंदोलन के नियमों के साथ चलते हैं। ओके, कल्चर को छोड़कर राजनीतिक स्वरूप ये ले लेते हैं। और सबसे ज़्यादा प्रभाव इसका दक्षिण छोटा नागपुर में ही पड़ा था। ठीक है, ये चीज़ हो गया। एक यहाँ पर पॉइंट छूट गया है कि कांग्रेस अधिवेशन में ये पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो उस दौरान झारखंड में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1940 का रामगढ़ कांग्रेस सेशन, इसमें आपको याद रखना है कि Tanga Bhagat सभी जो है आते हैं और ये गांधी जी को 400 रुपये का उपहार जो है भेंट देते हैं। 400 रुपये का दान देते हैं। किनको? गांधी जी को। ओके, ये हो गया ताना भगत आंदोलन के रूप में। शुरुआत में सांस्कृतिक था, सामाजिक था, अहिंसक था। जब जतरा भगत की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद जब ये राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ता है तो हिंसक हो जाता है। हिंसक बहुत ही बाद में, मतलब भारत छोड़ो आंदोलन में तो खैर महात्मा गांधी भी जो है हिंसक हो जाते हैं, उस समय स्वरूप हिंसक हो जाता है। उसके पहले पूरी तरह से गांधी जी के स्वरूपों पर ये चलता है, राजनीतिक हो जाता है इसका। ठीक है, ये चीज़ है। और यहाँ पर एक चीज़ और ऐड कर सकते हैं, जितना भी ट्राइबल मूवमेंट हुआ है, रिवोल्ट हुआ है झारखंड में, वो सभी हिंसक था। ये जनजातीय आंदोलन है, लेकिन इसका स्वरूप कैसा है? अहिंसक है। ओके, तो एक चीज़ यहाँ ये भी आप याद कर सकते हैं कि ये पहला अहिंसक आदिवासी आंदोलन था, अहिंसक आदिवासी आंदोलन था। एक पॉइंट ये भी आप जो है याद कर सकते हैं। ओके, और जो मैंने बताया कि 48 में जो एक्ट रिस्टोरेशन एक्ट लाया जाता है, वो ईयर आपको याद रखना है। ताना भगत के जो लोग हैं वो अभी भी सभी नियमों को फॉलो करते हैं। इस चीज़ को लेकर थोड़ी बहुत जो है देखी जाती है इनमें गरीबी, अशिक्षा, बेरोजगारी की जो समस्या उत्पन्न हो रही है, इसी चीज़ को दूर करने के लिए झारखंड सरकार के द्वारा 2018 में एक जो है प्राधिकरण अथॉरिटी की स्थापना की गई है, जिसको बोलते हैं Tana Bhagat Tana Bhagat development authority. क्यों इसको इस्टेब्लिश किया गया है? तो ये ताना भगत के विकास के लिए, गरीबी को दूर करने के लिए, सभी को शिक्षित करने के लिए ये चीज़ जो है स्टार्ट किया गया है। ओके, इसी के साथ ये जो लेक्चर है ताना भगत का, ये कंप्लीट होता है। ये PDF अगर आप यूट्यूब पर इसको देख रहे हैं तो PDF एप्लीकेशन में अवेलेबल हो जाएगा। सभी, सभी पेड क्लासेस के PDF free of cost available है, आप वहाँ से रिवीजन कर सकते हैं। ओके, इसी तरह से जो है आप इसको देखिए, एक बार लेक्चर देखने के बाद कोशिश कीजिएगा कि सेकंड टाइम भी लेक्चर देख लें, स्पीड को बढ़ाकर लेक्चर देखिएगा, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि देख लें, वरना PDF तो खैर है ही रिवीजन करने के लिए। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। बाय।